OnePlus 13 China में लॉन्च हो चुका है और ये फ़ोन इंटरनेशनल मार्केट यानी भारत जैसे देशों में दिसंबर के अंत तक देखने के लिए मिल जाए। लेकिन ऐसा भी हो सकता है ये जनवरी की शुरुआत में लॉन्च हो। बेसिकली आज के वीडियो में क्या करने वाला हूँ, OnePlus 13 को OnePlus का ही 12 के साथ comparison करूँगा और ये बताऊँगा आपको कि OnePlus 13 में कितना अपग्रेड मिलता है। तो चलो हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले इन दोनों फ़ोन के लुक और design को आपस में कंपेयर कर लेते हैं और OnePlus 13 के design को पिछला बार से थोड़ा बहुत चेंज किया गया है। जैसे कि आप इस Camera मॉड्यूल को देख सकते हो जो कि पिछला बार से कुछ अलग है और पिछला बार इसका फ्लैश लाइट Camera मॉड्यूल के बाहर मिलता था, इस बार Camera के अंदर कर दिया गया है। हालांकि ऐसे नॉर्मली देखोगे तो काफ़ी हद तक OnePlus 12 के तरह ही दिखता है, बट इतना कुछ इसके design में अपग्रेड किया गया है। इसके अलावा दोनों ही फ़ोन गोरिल्ला ग्लास बैक के साथ आते हैं, मेटल फ्रेम के साथ आते हैं। पिछला बार से OnePlus 13 में एक बड़ा अपग्रेड किया गया है। OnePlus 12 में IP65 का रेटिंग मिलता था जो कि पूरी तरीके से वाटरप्रूफ नहीं होता है, लेकिन इस बार IP68 और 69 का रेटिंग मिलता है जो कि पूरी तरीके से वाटरप्रूफ है। OnePlus 12 में 9.2 mm का थिकनेस था, लेकिन इस बार 13 में 8.5 mm का ही थिकनेस मिलता है, जो कि इस बार काफ़ी सही थिकनेस है। पिछला वाला थोड़ा सा मोटा लगता था। इसके अलावा दोनों ही फ़ोन में डुअल स्टीरियो स्पीकर मिलता है, अलर्ट स्लाइडर भी मिलता है और IR blaster भी मिलता है। 3.5 mm का जैक और मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं होता है। और मुझे आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि फ्लैगशिप फ़ोन में ये नहीं ही होता है। तो OnePlus 13 में पिछला बार से इसके design में थोड़ा बहुत चेंज किया गया है और इस बार प्रॉपर IP rating दिया गया है। अब इन दोनों के Display को आपस में कंपेयर कर लेते हैं और पिछला बार से इस बार OnePlus 13 का Display को चेंज किया गया है। पिछला बार OnePlus 12 में कर्व Display मिलता था, लेकिन इस बार OnePlus 13 में माइक्रो क्वाड कर्व Display मिलता है, जो कि कर्व Display से बिल्कुल ही अलग है। इसका चारों ही किनारा हल्का हल्का सा कर्व होगा, जब आप यूज़ करोगे तो Display फ्लैट की तरह लगेगा, लेकिन थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का सा कर्व की तरह भी लगेगा। इस बार भी BOE का ही Display मिलता है, लेकिन पिछला बार X1 Display मिला था, इस बार X2 Display मिलता है। बाकी तो इसको छोड़कर सारी ही चीज़ें सिमिलर है। दोनों ही फ़ोन में 6.82 इंच का एक 2K Display मिलता है जो कि 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट पर काम करता है और LTPO technology के साथ आता है। पीक ब्राइटनेस भी दोनों ही फ़ोन में सेम है, 4500 नीट्स का, और फिर दोनों में ही HDR, Dolby Vision का सपोर्ट तो मिलता ही है।
दोनों में ही गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 का प्रोटेक्शन मिलता है।
इसके अलावा दोनों का फिंगरप्रिंट स्कैनर भी सेम है, दोनों में ही अल्ट्रासोनिक मिलता है। तो इस बार OnePlus 13 का Display को 3D curve Display से माइक्रो क्वाड कर्व Display कर दिया गया है। पिछला बार X1 Display मिलता था, इस बार X2 कर दिया गया है।
अब इनके Processor को आपस में कंपेयर कर लेते हैं और यहाँ पर OnePlus 13 में सबसे बड़ा अपग्रेड मिलता है। पिछला बार OnePlus 12 में 8 Gen 3 Processor मिला था जो कि पिछला साल का फ्लैगशिप था, लेकिन OnePlus 13 में इस साल का फ्लैगशिप Processor मिलता है स्नैपड्रैगन 8 एलीट। पिछला वाला Processor से ये Processor काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। अंदाज़ा के लिए अगर आपको बताऊं तो पिछला बार 8 Gen 3 का एंटुटू स्कोर 21 मिलियन के आसपास मिलता था, लेकिन इस बार 8 एलीट का एंटुटू स्कोर 3.1 मिलियन यानी 31 लाख के अराउंड देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर इसके परफॉर्मेंस पे काफ़ी बड़ा जंप है। और पिछला साल एंड्रॉयड 14 मिला था, इस साल एंड्रॉयड 15 के साथ OnePlus 13 आता है। और OnePlus 12 में 4 साल का OS upgrade मिलता है, लेकिन OnePlus 13 के OS upgrade के बारे में मुझे नहीं पता, लेकिन 4 साल तो मिलेगा ही या फिर 5 साल भी हो सकता है। इसके अलावा बाकी सारे ही चीज़ें सेम ही है, जैसे कि दोनों में ही L P D R five X RAM मिलता है, U F S five point zero, five point zero नहीं, फोर पॉइंट जीरो स्टोरेज मिलता है। अब हम लोग इनके Camera को आपस में कंपेयर कर लेते हैं। OnePlus 13 का Camera OnePlus 12 की तरह ही है, बस पिछला बार OnePlus 12 में 64 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस मिला था, इस बार 50 मेगापिक्सल का मिलता है। मेगापिक्सल में ज़रूर कम है, लेकिन पिछला वाला से ये सेंसर ज़्यादा अच्छा है। दोनों में ही 50 मेगापिक्सल का मेन Camera मिलता है, 50 मेगापिक्सल का ही अल्ट्रा वाइड मिलता है। दोनों का सेल्फी Camera तो सेम ही है 32 मेगापिक्सल का, और दोनों ही फ़ोन से आप 8 के वीडियो तक इसके रियर कैमरे से रिकॉर्ड कर सकते हो और सेल्फी Camera से फोर के सिक्सटी एफ पी एस तक। पिछला बार की तरह ही OnePlus 13 में भी हैसलब्लैड का कोलैबोरेशन है। दोनों ही फ़ोन का Camera सेटअप काफ़ी हद तक सिमिलर ही है,
बस इसके पेरिस्कोप लेंस को अपग्रेड किया गया है, लेकिन फिर भी OnePlus 13 का Camera पिछला वाला से थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा होगा।
अब इन दोनों के Battery को आपस में कंपेयर कर लेते हैं और OnePlus 13 में पिछला बार से एक बड़ा अपग्रेड मिलता है। चार्जिंग स्पीड तो दोनों में ही सेम है, 100 वाट का, फिर 50 वाट का वायरलेस चार्जिंग और 10 वाट का रिवर्स वायरलेस चार्जिंग। लेकिन पिछला बार चौवन सौ एम एच का Battery मिला था, इस बार छः हज़ार एम एच का Battery मिलता है। तो इसके Battery में डेफिनेटली एक बड़ा अपग्रेड है। इसके अलावा दोनों ही फ़ोन में एन एफ सी का सपोर्ट मिलता है, वाईफाई 7 मिलता है, ब्लूटूथ 5.4 मिलता है। इस बार OnePlus 13 में एक नया फीचर्स भी ऐड किया गया है, शेयर विद आईफोन। एंड्रॉयड और आईफोन के बीच में फाइल ट्रांसफर करना मुश्किल होता है, लेकिन इसका सॉल्यूशन इस फोन में दे दिया गया है। एप्पल, सैमसंग और जितने भी कंपनियां हैं ना, सारे ही अपने फ़ोन में ए आई फीचर्स को देने लगे हैं, तो OnePlus कैसे पीछे रहेगा। OnePlus 12 से OnePlus 13 में इसके design में थोड़ा सा चेंजेस मिलता है। इसका Display काफ़ी हद तक सिमिलर ही है, दोनों का Camera भी सिमिलर ही है, लेकिन इस बार इसका परफॉर्मेंस में एक बड़ा अपग्रेड मिलता है और इसका Battery है उसको बड़ा कर दिया गया है। तो इतना कुछ अपग्रेड मिलता है। और अभी ये इंटरनेशनल मार्केट में नहीं आया है तो हम लोग इसके प्राइस के बारे में कुछ नहीं बोल सकते। लॉन्च डेट तो मैंने आपको बता ही दिया, दिसंबर के एंड में या फिर जनवरी के शुरुआत में। तो अब आप लोग मुझे नीचे कमेंट करके बता देना कि आपको ये फ़ोन कैसा लगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दो, और हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो मिलते हैं। बाय।